गया जिला के मोहरा परखंड के मुझहपपर गाउं में एक ऐसे वेक्ति हैं जिनका नाम बतासो देवी है इनको रहने के लिए कोई बेवस्ता नहीं किया गया है क्या बीपील परिवारों से आते हैं इनके गाउ में करीब 390 घर दली तुवर्ग से हैं इन घरों में 12 घर ऐसे हैं जिन लोगों को सारा कागजात और पास्टुक भी बाटा गया है लेकिन एक साल से उपर हो चुका है इन लोगों को कोई भी किसी तरह का एक पैसा भी नहीं इसके कॉर्ड में आया है अभी ठंडे के मौसा में इन लोगों को एक ही रूम में सारे परिवार और जनमारों के साथ गुजाना करना पर रहा है अब को इन लोगों के मिल गया था था पंदरा सो लगों के मिल गया ती पास्टुक कहा है घर रख लिया तो बैंक में जाते तो क्या बोलते हैं बैंक सेकाइब भी खराते हैं यह जीतिकत करल था इससे दीकत क्या होता है परसानीए नहीं मिले तो परसानी नहीं है, हमानी के लुग गरीब आद में ये मजूरी करें दू किलो तो खाये की घर बने है, इघरी हमानी के दिक्यदारी है, बाल बाचा काना कुछा इठंडान, परसानी नहीं हकीन. आप लोग कैसे रहते हैं? आप लोग इसी रह रहा है, शर्चिम्कुम की द्रख को स्खांड पर जापू करा रहे हैं, गुजारा कर रहे हैं. और क्या दिक्त होता अपको? दिक्त बहुत ठासर बढ़ता है, तो किसी भागने पड़ता है, कहों पर किसी घर जाने पड़ता है. किसको बोलें किसको किसको जह देखा है कि यो वीडियो दुन्यादारीस तौक काहते हैं तो कोई तो कहांगा नहीं नहीं करे थे सार्कार है बाड़केल है दुन्यादारीu हैं थोड़ी है सब गामने हर्यन कुछ बना कखनें कुछ गाली, कुछ कुची, तो खाय चाहेंने, अपन घरवान तो बैठल रहा हैंने, अहमरा घरवोक ने ठेकाना है। बसात के मौसम में पुवाल का फूस डाल कर और पलास्टिक को डाल कर उपर से एं लोग जीवन बसर कर रहे हैं। जानमर भी उसी ही रूम में रखते हैं। मैं भी एक गरीब परिवार और इलिक समुझाय से हूँ। और मैं चाहता हूँ कि बतासो देवी की तरह और भिग्रामीनों को इस समस्या का सामना ना करना परे। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। वीडियो का मुवाइल नंबर 94-31-84-89 पर कॉल कर उन पर दवा बनाएं। मैं अमित कुमार गयाजिला बिहार से इंडिया अनहर्ट के लिए।